सबका स्वागत है आज की, आज का बाइबल स्टडी में। बाइबल से कुछ बातें हम देखने जा रहे हैं। आज से दो दिन बाद हमारा रिपब्लिक डे है, गणतंत्र दिवस। आमतौर पर हम उसको 26 जनवरी बोलते हैं। और गणतंत्र दिवस में हमें ज़्यादातर याद रहता है वो परेड और फ्लोट्स, जिसको क्या बोलते हैं, झांकियाँ और डांस वगैरह, जो हर साल हम मनाते हैं। इस साल भी हम मनाएँगे, हम टेलीविज़न में देखेंगे, अच्छा लगता है। लेकिन एक बात आमतौर पर हम ध्यान नहीं कर, देते कि रिपब्लिक या गणतंत्र दिवस जो हम मनाते हैं उसके पीछे एक बड़ा कारण है। आज़ादी मिलने के कुछ सालों बाद, यानी दो या सवा दो, दो साल हमें लगे, हमारे उस समय के लीडर्स ने, अगुवों ने मिलके देश के लिए एक संविधान लिखा, कॉन्स्टिट्यूशन, और फिर ये तय किया कि हम अपने देश पर इस संविधान के अनुसार शासन करेंगे। उस संविधान में, हमारा जो संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन में, उसमें जो कुछ भी लिखा है उस, उसमें हमें बताया जाता है कि हम, हमारा देश जो है, भारत जो है, किस दिशा में जाएगा और हम क्या करेंगे और क्या नहीं करेंगे। हमारे यानी बाउंड्रीज उसमें हैं, लिमिटेशंस, क्या हम कर सकते हैं, क्या हमें नहीं करना चाहिए। लेकिन आप जानते हैं कि सिर्फ हमारे देश की बात नहीं, दुनिया में कोई भी देश उस देश के कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से नहीं चलता। कॉन्स्टिट्यूशन एक तरफ रहता है, संविधान एक तरफ रहता है, और हर युग में शासन करने वाले कोशिश करते हैं कि अपनी ही मर्जी से या अपने हिसाब से सब कुछ चले। जैसे हमारे देश में कॉन्स्टिट्यूशन है, और एक और बात बताना चाहूँगा, हम सब, हम, हम सब मतलब ज़्यादातर हमारे लीडर्स, पॉलिटिशियंस अक्सर ये कहते हैं कि भारत जो है या हिंदुस्तान जो है दुनिया के सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है।
और ऐसा करके भी हम गलतफहमी में रह जाते हैं, क्योंकि हम सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश नहीं है, हम सबसे बड़, सबसे बड़ा गणतंत्र राज्य है, यानी हम सबसे बड़ा रिपब्लिक है। हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशन है और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार हमें चलना चाहिए। तो ऐसा कह के कि हम लोकतांत्रिक हैं, हम कॉन्स्टिट्यूशन को एक साइड में कर देते हैं। और ये गलती हम लोग जो यीशु मसीह के पीछे चलते हैं कई बार करते हैं। हमारे पास जैसे देश के देश में कॉन्स्टिट्यूशन है, परमेश्वर ने भी हमें एक खूबसूरत बुक, किताब लिख के दी है। विश्वासियों के लिए परमेश्वर ने एक कॉन्स्टिट्यूशन लिख के दिया है, जिसमें हमें बताया जाता है कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। उसमें यह भी बताया जाता है कि परमेश्वर ने हमारे लिए क्या किया है और क्या करेगा। हमें किन किन चीज़ों से सावधानी रखनी चाहिए, सतर्क रहना चाहिए, ये भी इस कॉन्स्टिट्यूशन में है। और हकीकत यह है कि हम जो यीशु मसीह के पीछे चलने वाले हैं, ज़्यादातर इस कॉन्स्टिट्यूशन पर, यानी इस पवित्र शास्त्र पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते या पवित्र शास्त्र की बातों पर। इसलिए आज मैंने सोचा कि आपको कुछ बातें बताऊँ इस पवित्र शास्त्र के बारे में, ताकि हम इसके बातों को भूल ना जाएं और हम अपने विषय में ये ना कहें कि हम हमारी चर्च दिल्ली की सबसे बढ़िया चर्च है, हमारे हम सब मिलके परमेश्वर के प्यारे लोग हैं जो कि है, लेकिन हम इस बात को ध्यान में रखें कि हम अगर सबसे बढ़िया है प्रभु की नज़र में, वो इसलिए है क्योंकि परमेश्वर ने हमारे लिए सब कुछ किया। हम इस योग्य नहीं थे, जैसे अभी हमने गीत में कहा है ना कि योग्यता से बढ़कर उसने हमारे लिए किया है। तो आइए हम देखते हैं इस वचन के बारे में, इस बाइबल के बारे में जो आपके हाथों में है या या फिर आपके सेल फोन्स में है, आपके स्मार्टफोन्स में है। इस बाइबल के, इस पवित्र शास्त्र के बारे में पवित्र शास्त्र खुद क्या कहता है, या इस पवित्र शास्त्र को हमें कैसे पढ़ना चाहिए, कैसे इसका अध्ययन करना चाहिए, इस बारे में इस बाइबल में ही है। तो सबसे पहले मैं चाहूँगा कि आपको दिखाऊं भजन संहिता। भजन संहिता का पहले, सबसे पहला भजन में लिखा है एक बात परमेश्वर की व्यवस्था को लेके, परमेश्वर का वचन को लेके, about the word of God अंग्रेजी में बोलते हैं, या अबाउट द बाइबल इटसेल्फ।
इस पवित्र शास्त्र के बारे में हम देखते हैं कि परमेश्वर अपने लोगों को, अपने उस समय के अगुवों को क्या आदेश दिया, उन्होंने परमेश्वर से समझ पाकर क्या बोला है पवित्र शास्त्र के लिए, जो कि हमारी समझ के लिए, हमारे सीखने के लिए लिखा है। सबसे पहले भजन में लिखा है, दूसरे पद, पहले पद में लिखा है, मैं पहले पद से पढ़ लेता हूँ। क्या ही धन्य है वह पुरुष जो दुष्टों की युक्ति पर नहीं चलता और पापियों के मार्गों में खड़ा होता और ना टटा करने वालों की मंडली में बैठता है। अब उसका कॉन्ट्रास्ट दिखा रहा है, जो जो नहीं करता, जो ऐसा नहीं करता, फिर वो क्या करता है उसके बदले में वो क्या करता है? परंतु वे तो यहोवा की व्यवस्था से प्रसन्न रहता है और उसकी व्यवस्था पर रात दिन ध्यान करता रहता है। तो परमेश्वर का वचन को लेके हमें क्या करना चाहिए? परमेश्वर का ये वचन या बाइबल पढ़ना काफ़ी नहीं है, या ऑडियो ऑडियो बाइबल सुनना काफ़ी नहीं है, या फिर संडे के दिन जब हम इकट्ठा होते हैं तो कोई ना कोई बाइबल की कुछ बातें समझाता है, या जिसको हम शिक्षा बोलते हैं या टीचिंग बोलते हैं या प्रचार बोलते हैं, उसको सुनना काफ़ी नहीं है। या फिर आप इंटरनेट में कभी-कभी यूट्यूब में टीचिंग्स सुन लेते हैं, या फेसबुक में या यूट्यूब में या गूगल में आप किसी वेबसाइट में जाके टीचिंग्स पढ़ते हैं, वो काफ़ी नहीं है। यहाँ पे हमने क्या देखा, वो परमेश्वर के वचन का ध्यान करता है या ध्यान करता रहता है रात दिन। इसका मतलब ये नहीं है कि वो सारा काम छोड़ के 24 घंटे परमेश्वर के वचन में बारे में सोचता है। वो हमें मालूम है मुमकिन मुमकिन नहीं है। हमें दिन में काम करना होता है या बिजनेसेस करना होता है या स्टूडेंट्स को पढ़ाई करनी है और खाने पीने के लिए भी समय चाहिए। कहने का मतलब है कि वो सुबह, मैं अगर आपको, मैं आपको दिखाता हूँ भजन 63 में, तिरसठ भजन में मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसे होता है। और हो सकता है कि इस, इसको देखने के बाद आपके लिए काम आसान हो जाए। और जैसे मैंने आपको कहा ना कि अभी हमारे हमारे देश की कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में मैंने बोला, और मुझे मालूम है कि हमारे देश के ज़्यादातर लोगों ने कभी कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं पढ़ा, और इसलिए और हम ऐस, हम में से कोई भी ऐसा ना हो जिसने बाइबल नहीं पढ़ी हो, पूरी बाइबल को ना पढ़ी हो। इसलिए आज मैं सारे किताबों में आपको ले जाऊंगा ताकि आप ये कह सके हाँ हमने ये सारी किताबें आज पढ़ी है। तो आज हमारे अध्ययन में हो सकता है एक घंटा लग जाए, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि मैक्सिमम बुक्स आपसे खुलवाऊँ और दिखाऊं। फिर आप कह सकेंगे ना हाँ हमने बाइबल की ये किताब पढ़ी है, कम से कम एक वर्ष तो पढ़ा है हमने, ठीक है। तो आप, आपको तसल्ली होगी, आपको एक सेटिस्फैक्शन रहेगी, हाँ हमने पढ़ी है।
तो तिरसठवां भजन में चलते हैं। तो ठंड लग रही होगी, कोई बात नहीं, जल्दी जल्दी आप उंगली चलाएँगे तो उंगलियाँ भी गर्म हो जाएगी और आपको फिर ठंड ज़्यादा लगेगी नहीं। तो तिरसठवां भजन में लिखा है, सॉम 63, इसका छठवां पद में लिखा है, जब मैं बिछोने पर पड़ा तेरा स्मरण करता करूँगा, तब रात के एक एक पहर में तुझ पर ध्यान करूँगा। तो सुबह बिछोने पे जब सुबह उठता है तो परमेश्वर को वो ध्यान करेगा, यानी सुबह उठने के बाद परमेश्वर की बात को, यानी पवित्र शास्त्र को पढ़ने से कुछ बातें हमारे मन में ऐसा स्ट्राइक करेगा या कुछ बातें हमें हाईलाइटेड दिखेगी जिस पर हम दिन में बीच-बीच में विचार करेंगे और फिर सोने से पहले भी और सोते हुए अगर हम बीच में उठ भी जाते हैं या नींद खुल भी जाती है, तभी वो बात हमें ध्यान आएगी जो परमेश्वर के वचन से सुबह हमने पढ़ा था। इस तरह हम दिन रात उस पर मनन करेंगे। दिन में बीच-बीच में वो बात हमें याद आनी चाहिए अगर हमने ध्यान से पढ़ा है। इसलिए, इसलिए पहला भजन एक में हमने पढ़ा है कि परमेश्वर के वचन पर ध्यान देता है, वो ध्यान देता है, विचार करता है। He, he meditates on that word, he reflects on that word. ये जरूरी है। ये ना करने के कारण हम परमेश्वर का वचन जो है, बाइबल की बातें जो हम पढ़ते हैं या सुनते हैं, भूल जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमने सुन लिया कानों से या हमने आँखों से देखा और पढ़ लिया, लेकिन उसके बाद हमने मन से उस पर विचार नहीं किया। उस पर ध्यान करना जरूरी है। अगर हम ध्यान करेंगे तो कुछ बातें हमें समझ आएगी। तो आज के बाद हम क्या करेंगे, या आज से हम क्या करेंगे, अभी से हम क्या करेंगे? और इस तरह मैं आपको एक और वर्स दिखाऊँगा। भजन संहिता के बाद कुछ पन्नों को पलटने के बाद यिर्मयाह की पुस्तक आपको मिलेगी। हाँ, यशायाह के बाद यिर्मयाह की पुस्तक का दूसरा अध्याय। यिर्मयाह का पुस्तक मैं आपको मैं इसलिए ले जा रहा हूँ ताकि कुछ लोगों को पता चले कि ऐसा भी एक पुस्तक है बाइबल में। इसका दूसरा अध्याय का इकतीसवां पद को हम पढ़ते हैं, चैप्टर टू वर्स 31। हे लोगों, यहोवा के वचन पर ध्यान दो। आ, यहाँ पे बात किससे हो रही है? आपसे और मुझसे हो रही है। यीशु मसीह पर विश्वास करने वाले और यीशु मसीह के पीछे चलने वाले लोग या यीशु मसीह के पीछे चलने की जो लोग कोशिश में हैं, उनसे बात हो रही है कि यहोवा के यीशु मसीह के वचन पर ध्यान दो। Pay attention, meditate, reflect, consider, think, विचार करो।
तो अभी से हम ऐसा करेंगे, जो कुछ जब हम बाइबल बाइबल से हम पढ़ते हैं या जो कुछ हमें सुनने को मिलता है उस पर हम क्या करेंगे? विचार करेंगे, हम मनन करेंगे। और तब क्या होगा? तब अभी हम पुराने पुरानी वाचा में घूम रहे हैं तो एक छलांग लगाते हैं, नया नियम में जाते हैं। तीमुथियुस की पत्री, ये नया नियम में है, मत्ती, मरकुस, लूका, यूहन्ना, उसके बाद प्रेरितों के काम, उसके बाद रोमियो की पत्री, उसके बाद कुरिन्थियों की पत्री, उसके बाद गलेशियंस की पत्री, फिर इफिसियों की पत्री, फिर फिलिपियंस, फिर कोलोसियंस, उसके बाद थेसलोनियंस, उसके बाद आपको मिलेगा तीमुथियुस की पुस्तक। तो तीमुथियुस की दूसरी दो पत्रियाँ हैं तीमुथियुस की। इसकी दूसरी पत्री में हम चलते हैं और दूसरा अध्याय में, याद रखना बहुत आसान है, दो और दो। तीमुथियुस की पत्री का दूसरी पत्री का दूसरा अध्याय का सातवां पद को पढ़ते हैं। Second Timothy chapter two verse seven. यहाँ पर सुनने वाले को, पढ़ने वाले को पवित्र आत्मा कहता है, जो मैं कहता हूँ उस पर ध्यान दे। इस शब्द पर हमेशा ध्यान रखना, आपको हर जगह मिलेगा ध्यान, हिंदी में और अंग्रेजी में मिलेगा थिंक, कंसिडर, रिफ्लेक्ट, मेडिटेट। इन चारों में से एक शब्द मिलेगा ज्यादातर वर्जन्स में। इसमें क्या कहा गया है? जो मैं कहता हूँ उसमें या उस पर ध्यान दो। और तब क्या होगा? जब हम ध्यान करेंगे प्रभु की बातों पर, हम जब हम ध्यान करेंगे तो पवित्र आत्मा एक बहुत खूबसूरत काम करेगा। क्या करेगा? और प्रभु तुझे सब बातों की समझ देगा। क्या होगा? प्रभु ये यानी पवित्र आत्मा सब बातों की समझ देगा। इस पद को मैं चाहूँगा कि आप एक बार फिर खुद पढ़ें, अपने अपने बाइबल में पढ़ें कि इसमें क्या लिखा है कि जब मैं परमेश्वर की किसी भी एक बात पर ध्यान करूँगा तो प्रभु पवित्र आत्मा मुझे सब बातों की समझ देगा। यही लिखा है। Consider what I say and the Lord will give you the understanding, अंग्रेजी में। और reflect on what I have to say and the Lord will grant you the understanding. ठीक है, मैं परमेश्वर की बात पर ध्यान करूँगा और परमेश्वर पवित्र आत्मा के द्वारा मुझे समझ देगा। अगर मैं परमेश्वर की बात पर ध्यान नहीं करूँगा तो क्या होगा? इसको हम मैथमेटिकली देखते हैं, अलजेब्रा इक्वेशन लगाते हैं। अगर मैं परमेश्वर की बात पर ध्यान करूँगा तो बराबर है परमेश्वर मुझे समझ देगा। अगर मैं परमेश्वर के बात पर ध्यान नहीं करूँगा तो वहाँ पर भी नहीं लगाना पड़ेगा, परमेश्वर की ओर से आपको समझ नहीं मिलेगी। और इससे हमें क्या समझ आता है? पवित्र शा-, परमेश्वर को जानने के लिए ये जो पवित्र शास्त्र हमें दिया ना, इसके द्वारा हम परमेश्वर को जान सकते हैं। बल्कि मैं कहूँगा कि जब आप बाइबल खोलते हैं ना पढ़ने के लिए, कहीं से भी पढ़ना शुरू करो, वहाँ पर उसी पुस्तक में परमेश्वर से आपकी मुलाकात हो सकती है। मुलाकात से अंग्रेजी में कहते हैं ना, you can have an encounter with the Lord. वहाँ पर आप परमेश्वर की शीरीन आवाज़ को सुन सकते हैं, क्योंकि वचन के द्वारा वो हमसे बात करता है। और जब हम ध्यान करेंगे तो ही ये होगा। अगर हम पढ़ के निकल जाएँगे तो ना तो परमेश्वर से मुलाकात होगी और ना हम परमेश्वर की बात को सुन सकेंगे। लेकिन जब पढ़ने के बाद अगर हम ध्यान करेंगे उस बात पर, उस, उस, उ, जो कुछ हमने पढ़ा है उसके बारे में थोड़ा सा सोचेंगे, तो पवित्र आत्मा समझ देगा। हमारे अपने बारे में बहुत कुछ परमेश्वर बताएगा, हमारी कमियाँ बताएगा, और जहाँ पर हम सही है वहाँ पे हमें शाबाशी भी मिलेगी। परमेश्वर हमें बताएगा कि वो कितना प्यार करता है, कितना हमारे लिए सोचता है। ये सब कुछ आपको खुद को समझ आएगा। मेरे बताने से इतना नहीं समझ आएगा, किसी और सिखाने वाले के कहने से इतना नहीं समझ आएगा जितना परमेश्वर पवित्र आत्मा स्वयं जब आपको बताता है, आपको अच्छी तरह समझ आएगा। वो बात आपके मन में बैठ जाएगी और कोई उस बात को आपके मन से चुरा नहीं सकेगा। लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा सा समय देना होगा। इसलिए मैं अक्सर बताता हूँ, बोलता हूँ, आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप बाइबल पढ़िए। इसको एक, एक रिचुअल की तरह मत पढ़िए कि चलो अब हम मसीह के पीछे चल रहे हैं या अब हम प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास हमने किया है तो हमें बाइबल पढ़ना ज़रूरी है, चलो ये काम पूरा कर लेते, जल्दी से पढ़ लिया उसका रख दिया। नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा करने से कोई फ़ायदा नहीं है। ऐसा तो सारी दुनिया करती है, ऐसा करने से कोई फ़ायदा नहीं है। इसको पढ़िए और ध्यान दीजिए। जब हम ध्यान देंगे तो पवित्र आत्मा हमसे बात करेगा, हमें समझ देगा। एक जगह पे, एक जगह पे मैं आपको और ले जाना चाहूँगा। अब हम, अब, अब हम वापस जाएँगे पुरानी व्यवस्था में, पुरानी वाचा में, और वहाँ पे यिर्मयाह के पुस्तक में फिर चलते हैं। अब आपको पता होगा कि वो पुस्तक कहाँ पर है, तो वहाँ तक पहुँचना आसान है। ये मैं उनसे कह रहा हूँ जिनके पास किताब के रूप में बाइबल है। जो लोग स्मार्टफोन में है वो तो वैसे स्मार्ट है, वो तो नाम लिखेंगे जल्दी दिखाई देगा। ओके, ये भजन संहिता के बाद है, यशायाह नबी के पुस्तक के बाद है, यिर्मयाह की पुस्तक। इसमें पंद्रहवां अध्याय में चलते हैं। ये व्यक्ति, ये परमेश्वर का जन, आपके और मेरी तरह परमेश्वर के पीछे या परमेश्वर पर विश्वास करने वाला, परमेश्वर की बातों को सुनने वाला, परमेश्वर की बातों को मानने वाला कहता है, पंद्रह बात में Jeremiah chapter 15 verse 16, सोलहवां पद को हम देखते हैं। जब तेरे वचन मेरे पास पहुँचे, तो एक बात नहीं, बहुत सारी बातें परमेश्वर की ओर से उस व्यक्ति के साथ पहुं-, उस, उस व्यक्ति के पास पहुँची, और जब एक एक वचन उसके पास पहुँचता गया तो उसने क्या किया? वो कहता है कि तब मैंने उन्हें मानो खा लिया, और तेरे वचन मेरे मन के हर्ष और आनंद का कारण हुए। खा-, तो वचन पर जब आप मनन करते ना, जब आप मेडिटेट करते हैं, जब आप ध्यान देते हैं, जब आप उस, उस वचन के विषय में सोचते हैं, तो धीरे-धीरे वो वचन ऐसा आपके जीवन में काम करेगा जैसे कि आपने किसी चीज़ को खा लिया हो, यानी आपके अंदर चला जाएगा, आपके जहन में, आपके मन की गहराई में वो बात चली जाएगी। इसलिए यिर्मयाह कहता है कि मैंने तेरे वचन को खा लिया, क्योंकि यहाँ पे परमेश्वर, अ, हमारी समझ के अनुसार ऐसी भाषा में लिखवाता है ताकि हमें समझ आए। जब आप किसी चीज़ को खा लेते हैं, आपके फेवरेट खाना जब आप खा लेते हैं, वो कहाँ को चला जाता है? अंदर चला जाता है ना, आपके पेट के अंदर चला जाता है, और आपको मुँह से लेके ही जैसे जीव, जीभ के साथ खाने टच हो जाता है, वहीं वहाँ से आप उसका मज़ा लेना शुरू करते हैं ना। इसको कहते हैं मनन करना। जब आप मनन करते हैं ना, उसका आनंद आपको मिलता है कि परमेश्वर मुझसे ये कह रहा है। फिर वो धीरे-धीरे पेट के अंदर चला जाता है, यानी वहाँ पर से फिर पेट के अंदर जाने के बाद, हजम होने के बाद आपका शरीर में दिखाई देता है, है ना। एक महीने लगातार फैटी फूड खाने के बाद अलग-अलग जगहों में दिखाई देता है ना कि हमने खा लिया है, है ना, सर्दी के समय में। तो इसी तरह हमारे आत्मा में भी दिखाई देता है, हमारे आत्मा में उसका असर होता है, हमारे बो-, बातचीत में दिखाई देता है, हमारे सोच विचार में दिखाई देता है कि हमने परमेश्वर के वचन को खा लिया है। खाने का मतलब है उसको ग्रहण करना, उसको गहराई तक जाने देना। वो शुरू होता है मनन से, विचार करने से। अगर हम विचार नहीं करेंगे ना, तो परमेश्वर का वचन वैसे के वैसे रह जाएगा, कोई, कोई असर नहीं होगा। तो हमने अभी, अभी तक क्या-क्या सीखा? हमने परमेश्वर के वचन पर ध्यान करना है। ध्यान करते करते वो ऐसा हो जाएगा मानो कि हमने उसे खा लिया, यानी हमारे मन की गहराई में जाके वो वचन घर करेगा, बैठ जाएगा, और फिर हमें वो नियंत्रण करना शुरू करेगा, यानी हमारी सोच बदल जाएगी, हमारी बातें बदलती जाएगी और हमारे व्यवहार बदलता जाएगा। तो आज से, सिर्फ आज नहीं, आज से हम अपने कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ेंगे, शुरू से लेके अंत तक हम पढ़ेंगे और समझेंगे, ध्यान करेंगे, खाएँगे, हजम करेंगे और फिर हमारे आत्मिक जीवन में दिखाई देगा।
और एक और बात दिखाता हूँ। अभी हम चलते हैं नई नई वाचा में। उंगलियाँ चलाइए थोड़ी सी और आप पहुँच जाएँगे कुलुस्सियों की पत्री में। जिनके पास पुस्तक है, आपको बताना चाहूँगा, मत्ती, मरकुस, लूका, यूहन्ना, उसके बाद प्रेरितों के काम, उसके बाद रोमियो की पत्री, और फिर दो तीन पत्रियाँ और <laughs> ख़त्म करने के बाद, यानी गलातियों की पत्री और इफिसियों की पत्री के बाद, फिलिपियों की पत्री के बाद आपको कुलुस्सियों की पत्री मिलेगी। और इस पत्री से कई बार हम अध्ययन कर चुके हैं, विशेष करके जो बुधवार को बाइबल स्टडी में आते हैं, लेकिन आज हम एक बार फिर इसको देखते हैं। तीसरा अध्याय का सोलहवां पद, Colossians chapter three verse sixteen. यहाँ में लिखा है, मसीह के वचन को अपने हृदय में अतिकाई से बसने दो। ये तब होगा ना जब आप पहले ध्यान, पहले आप पढ़ेंगे या सुनेंगे, उसके बाद आप उस पर विचार करेंगे, मनन करेंगे, ध्यान करेंगे, और तब वो आपके मन के गहराई में चला जाएगा। यानी आप कह सकते हैं कि मैंने आज परमेश्वर के वचन को खा लिया, और खाने के बाद वो आपके आत्मा में ऐसे अब्सॉर्ब हो जाएगा जैसे खाना खाने के बाद उसमें से विटामिन्स और, और न्यूट्रिएंट्स और फिर फैट भी वो, वो भी अब्सॉर्ब हो जाता है ना, सारी चीज़ें अब्सॉर्ब हो जाती है। आपके शरीर में जैसे दिखाई देगा वैसे आत्मा में दिखाई देगा। इसलिए लिखा है कि उसको बसने दो, उसको घर करने दो आपके मनों में, आपके मन की गहराई में जाके ऐसे बैठ जाए जैसे कि कोई उसको वहाँ से हटा ना सके। तो हम क्या करेंगे, वचन को पढ़ेंगे या सुनेंगे सबसे पहले, उसके बाद उस पर ध्यान करेंगे, और जैसे हम ध्यान करेंगे बाकी दोनों काम होता जाएगा। आप ध्यान करना शुरू कीजिए, ध्यान देना शुरू कीजिए, आपको समझ मिलेगी, और समझ जैसे मिलेगी आप कह सकते हैं कि मैंने उसे खा लिया, और फिर आपके जीवन में दिखाई देगा। यानी आप कह सकते हैं कि आज ये वाली बात मेरे मन में घर कर गई कि ऐसी बैठी हुई है, अब कोई निकाल नहीं सकता। ये है वचन को पढ़ने का, यानी पवित्र शास्त्र का अध्ययन करने का तरीका। मैं आपको वापस पुरानी वाचा में चलते हैं। एक लंबी छलांग मारनी होगी क्योंकि अब हम जा, जा रहे हैं शुरुआत की पुस्तकों में। इस, इसकी शुरुआत में एक पुस्तक है जिसका नाम है यहोशू, हिंदी में, अंग्रेजी में जोशुआ, और ये शुरुआत की छठवीं किताब है। इसका पहला अध्याय है, चैप्टर वन जोशुआ, और पहला अध्याय का आठवें पद को हम पढ़ते हैं, चैप्टर वन वर्स एट।
यहाँ पर परमेश्वर ने इस व्यक्ति से कहा, पर व्यवस्था की ये पुस्तक तेरे चित्त से कभी ना उतरने पाए। तो आज के युग में, आज की भाषा में हम ऐसा कह सकते हैं कि पवित्र शास्त्र या बाइबल या परमेश्वर का वचन तेरे चित्त से, तेरे हृदय से कभी ना उतरने पाए। वहाँ पे हमेशा बसा हुआ रहना चाहिए परमेश्वर के वचन को। ये कैसे होगा, हमने अभी तक चर्चा की है, इसलिए मैं दोबारा नहीं, एक बार बता देता हूँ। पहले वचन को पढ़ेंगे या वचन को सुनेंगे, उसके बाद उस पर मनन करेंगे, ध्यान करेंगे, रिफ्लेक्ट करेंगे, कंसिडर करेंगे, we will think about what we read, और उस समय परमेश्वर हमें समझ देगा। वो समझ पाते ही वचन ऐसा हो जाएगा जैसे हमने इसको खा लिया है, और फिर वो वचन जो है हमारे मन में घर कर जाएगा। और फिर यहोशू की इस पुस्तक में, in the book of Joshua, पहला अध्याय आठवें पद में परमेश्वर एक सीक्रेट हमें बताता है, एक सीक्रेट हमें बताता है कि अगर हम उस वचन को वहाँ पे रहने देंगे तो क्या होगा। और इसमें फिर रिपीट, रिपीट दोहरा, परमेश्वर एक बात दोहरा रहा है कि इसी में दिन रात ध्यान दिए रहना, इसलिए कि उसी बात पर जो हमने अपने मनों में बिठा, मनों में बिठाया है, जिसमें, जिसको हमने बसाया है, उस पर अगर हम ध्यान देते रहेंगे तो हम कैसी जिंदगी जिएंगे। देखिए, खुद देखिए और पढ़िए। इसलिए कि जो कुछ उसमें लिखा है उसके अनुसार करने की तू चौकसी करे। अगर परमेश्वर का वचन हमने हृदय में बसा रखा है तो हम चौकसी करेंगे, हम ध्यान करेंगे, हम सतर्क रहेंगे, हम परमेश्वर ने जो बाउंड्री, जो दायरा बनाया है ना, उसके बाहर नहीं जाएँगे, उसके अंदर रह के हम सारे कामों को करेंगे। और उसके बाद क्या नतीजा निकलेगा पढ़िए, क्योंकि ऐसा ही करने से, और हिंदी में जो पढ़ रहे हैं ना उसमें ही में आप थोड़ा सा हाईलाइट कर देना, ऐसा ही करने से तेरे सब काम बिगड़ नहीं जाएँगे, सफल होंगे और तू प्रभावशाली होगा। जो लोग प्रभावशाली होना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि मेरे सारे कामों में मुझे सफलता मिले, परमेश्वर कहता है मेरे वचन को, मेरी बातों को अपने हृदय में बसा के रखो और चौकसी रखो कि सारे काम वचन के अनुसार ही किया जाए। तो पवित्र शास्त्र का अध्ययन हम इसलिए करते हैं और इसी रीति से करते हैं। हम अपने कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं भूलेंगे, हम अपने पवित्र शास्त्र की बातों को नहीं भूलेंगे। ऐसा करने के लिए हम पढ़ेंगे या सुनेंगे, मनन करेंगे, विचार करेंगे, हजम करेंगे और उसको मन में बसा के रखेंगे। सारे स्टेप्स मैंने आपको बताया।
क्योंकि आपको मैं अभी वहाँ लेके नहीं जाऊँगा पुरानी व्यवस्था में, अभी हम इसी के पास ही है। ये, तो कुछ पन्नों को पलटने के बाद आपको मिलेगा व्यवस्था विवरण। पीछे थोड़ा सा पीछे को जाइए, रिवर्स गियर, और वहाँ पे आठवां अध्याय में तीसरा पद में लिखा है कि मनुष्य, मैं रुक जाता हूँ, आप पन्ना पलट लीजिए। ड्यूटरोनॉमी चैप्टर एट वर्स थ्री, व्यवस्था विवरण आठ का तीन, Deuteronomy chapter eight verse three, इसमें लिखा है कि मनुष्य केवल रोटी से नहीं, रोटी तो हमें समझ आती है, खाना हम खाते हैं, रोटी हमें चाहिए भी है, रोटी नहीं तो चावल, दोनों में से एक, एक कोई भी एक चीज़ हम खाते हैं। केवल या ये यहाँ पे जो रोटी शब्द है ना, ये पूरे खाने को लेके हैं, इसलिए सिर्फ रोटी नहीं, इसमें बाकी सारी चीज़ें भी हैं जो हम खाते हैं, ठीक है। सिर्फ उन वस्तुओं से नहीं हम जीवित रहेंगे, हमें परमेश्वर के मुंह से निकलने वाला हर एक वचन भी चाहिए। ये पास्टर जेम्स का वर्शन है, आप देखिए बाइबल में कैसे लिखा है। इसका आखिरी हिस्से में लिखा है, पहले लिखा है कि तुझे उसने नम्र बनाया, ये सब बातें बताने के बाद लिखा है कि इसलिए कि वे तुझको सिखाए कि मनुष्य केवल रोटी ही से नहीं। उस ही शब्द पर आप हाईलाइटर से हाईलाइट कर देना, हिंदी में पढ़ने वालों से कह रहा हूँ, ध्यान देने वाली बात है, मनुष्य केवल रोटी ही से नहीं। और ये बातें हो रही है यीशु मसीह पर विश्वास करने वाले लोगों से, केवल रोटी ही से नहीं जीवित रहे रहता, परंतु जो जो वचन यहोवा के मुंह से निकलते हैं उन्हीं से वे जीवित रहता है। Man shall not live by bread alone. अगर आप इंग्लिश में पढ़ रहे हैं तो अलोन में हाईलाइट कीजिए। मैन शैल नॉट और man will not live by bread alone but by every word that comes out of the mouth of God. तो मनुष्य को जीवित रहने के लिए, इस संसार में कामयाबी की जिंदगी जीने के लिए केवल रोटी ही काफ़ी नहीं है या खाना काफ़ी नहीं है। खाने की ज़रूरत है, परमेश्वर मना नहीं करता, खाना चाहिए हमें, क्योंकि ये, ये हमारे शरीर को बनाया परमेश्वर ने, भूख और डाइजेस्टिव सिस्टम परमेश्वर ने ही बनाया है, तो परमेश्वर को मालूम है खाने के लिए मना नहीं कर रहा है। खाना ही से, रोटी ही से, नॉट बाय ब्रेड अलोन, परमेश्वर का जीवित वचन। क्योंकि अब हम चलते हैं नई वाचा में, एक लंबी छलांग मारते हैं, फिर ठंड वैसे ही ख़त्म हो गई ना, इतनी बार उंगलियां चलाई आपने तो ठंड वैसे ही ख़त्म हो गई, कम तो हो गई कम से कम। तो इब्रानियों की पत्री में एक परिचित वाक्य मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। The book of Hebrews in the New Testament, नया नियम में इब्रानियों की पत्री है, चौथा अध्याय का बारहवें पद को देखते हैं। और इस अभ्यास में आप सीख भी रहे हैं कि पवित्र शास्त्र का अध्ययन कैसे किया जाता है, है ना। हम सीख रहे हैं परमेश्वर का वचन का अध्ययन कैसे करते हैं हम, और कैसे हमें समझ मिलती है, कैसे परमेश्वर पवित्र आत्मा के द्वारा हमसे बात करता है। चौथा अध्याय में देखिए, बारहवें पद को देखिए, क्योंकि परमेश्वर का वचन पवित्र शास्त्र के बारे में पवित्र शास्त्र क्या कहता है, यानी परमेश्वर अपने वचन के विषय में क्या कहता है। देखिए, क्योंकि परमेश्वर का वचन जीवित और प्रबल है। परमेश्वर का वचन में जीवन है। आत्मिक रीति से जीवित रहने के लिए आपको ये वचन चाहिए, क्योंकि इसमें जीवन है और वो प्रबल है। It is a powerful thing. The word of God is alive and it is powerful. फिर वो क्या-क्या कर सकता है इसमें लिखा है। हर एक दो धारी तलवार से भी बहुत चौका है। It is sharper than any two-edged sword. और प्राण और आत्मा को और घाट घाट और गूदे गूदे को अलग करके आर पार छेदता है और मन की भावनाओं और विचारों को जांचता है। परमेश्वर का वचन जब मन में चला जाता है ना, तो हमारे मन के अपने विचारों को वो परमेश्वर का वचन एग्जामिन करेगा, टेस्ट करेगा, जाँच करेगा और हमें बता देगा कि जो तू सोच रहा है ना वो गलत है, या जो तू सोच रही है गलत है। हमें, हमें पता चलेगा कि हम गलत सोच रहे हैं। परमेश्वर का वचन ने जाँच किया, बताया कि ये गलत है, ये, ये तुम, ये इसको निकाल दो, इसको हटाओ। परमेश्वर के वचन में इतनी सामर्थ्य है। अब तो पढ़ेंगे ना कॉन्स्टिट्यूशन हम। परमेश्वर का वचन हमें आत्मिक रीति से जीवित रहने में और सफलता प्राप्त करने में और प्रबल होने में सहायता करता है। तो इन बातों को भूल मत जाना, सफलता, प्रबल होना और जीवित रहना। एक और बात आपको दिखाता हूं। अब मैं आपको बाइबल की लास्ट पुस्तकों में ले जाता हूं। इस, इसमें जाने के बाद हम कह सकते हैं ना कि हमने आखिरी किताब भी पढ़ ली थी, पढ़ ली है, कम से कम एक वर्ष तो पढ़ लिया हमने। इसका दसवां, आ, पद अध्याय में चलते हैं। प्रकाशित वाक्य दसवां अध्याय, रेवलेशन चैप्टर टेन, और इसका नौ, नवा पद से लेके हम पढ़ना शुरू करते हैं। नौ और दस को पढ़ेंगे हम। Chapter ten verse nine and ten. यहाँ पर यूहन्ना, पर यीशु मसीह का एक चेला, एक विजन में, एक दर्शन में स्वर्गदूत से बात कर रहा है। और मैंने स्वर्गदूत के पास जाकर कहा, ये छोटी पुस्तक मुझे दे दे, ये बाइबल मुझे दे दे। ओके, आपके पास छोटी पुस्तक की बात हो रही है, तो जैसे आपके पास अभी बाइबल है या छोटा सा स्मार्टफोन है, उसमें आपकी बाइबल है ना, ये छोटी सी पुस्तक आज के युग के हिसाब से लिखा है। और वै-, वैसे भी ये बात जो यूहन्ना ने दो हज़ार साल पहले देखी है, वो आज के, अभी वो समय पूरा नहीं हुआ, दो हज़ार साल बाद की बातें हैं। और उसने मुझसे कहा, ले इसे खा ले, इस वचन को, पवित्र शास्त्र को खा ले, ये तेरा पेट कड़वा तो करेगी पर तेरे मुँह में मधु सी मीठी लगेगी। ये वचन जो है जब खाएँगे मुँह में तो मीठा लगेगा लेकिन पेट में कड़वा लगेगा। ऐसा भी होता है कभी-कभी। परमेश्वर का वचन जो है जब हम सुनते हैं बहुत अच्छा लगता है और हम उसे ग्रहण कर लेते हैं, मनन करते हैं, फिर वो हजम हो जाता है। लेकिन जब वो हजम हो जाना होना शुरू करता है ना, हमें दिखाई देता है कि परमेश्वर की बातों के अनुसार चलने से विरोध आता है, मुश्किलें आती हैं, उसको पार करना पड़ता है, उसका सा, उसका सामना करना पड़ता है। और फिर ये व्यक्ति कहता है कि मैं वे छोटी पुस्तक उस स्वर्गदूत के हाथ से लेकर खा गया, वे मेरे मुँह में मधुसी मीठी तो लगी, पर जब मैं उसे खा गया तो मेरा पेट कड़वा हो गया। तो कई बार ऐसा भी होता है इस वचन से। तो मैं सिर्फ आपको मीठी बातें नहीं बता रहा हूँ, कुछ कड़वी बातें भी बता रहा हूँ कि कभी-कभी परमेश्वर का वचन, वचन जो है आप सुन लेते हैं, ग्रहण कर लेते हैं और आपको लगता है कि बहुत आसानी से मैं कर सकूँगा, लेकिन आपको पता चलता है कि आपके जीवन की अपनी बातें, अपनी आदतें, अपने पुराना विचार जो है रुकावट बन के खड़ी हो जाती है और फिर उसको पार करना पड़ता है, उसको हटाना पड़ता है। थोड़ा सा संघर्ष आता है, थोड़ा सा कड़वा लगता है। तो कभी-कभी, हमेशा नहीं, तो ऐसा भी होता है। एक और बात बताना चाहूँगा इस वचन को लेके। भजन संहिता में चलते हैं, 119, Psalm 119। इस वचन की श्रेष्ठता क्या है, इस वचन में क्या खासियत है, उसको भी एक बार देख लेना अच्छा है। 119 का 89th verse, Psalm 119 verse 89। हे यहोवा, तेरा वचन आकाश में सदा तक स्थिर रहता है। यानी ये जो वचन हम पढ़ते हैं ना, उत्पत्ति से लेके प्रकाशित वाक्य तक, ये पूरी बाइबल जो है, इसकी बातें, परमेश्वर की ये सारी बातें स्वर्ग में स्थिर है। इसका मतलब वो टल नहीं सकती, वो हिल नहीं सकती। परमेश्वर की बातें स्वर्ग में स्थिर है। परमेश्वर ने जो कुछ बोला है, जो कुछ लिखवाया है, वो सब कुछ स्वर्ग में परमेश्वर के अधीनता में है और वो स्थिर है, टल नहीं सकते, गिर नहीं सकती। आप उसको हिला नहीं सकते। दुनिया की कोई भी ताकत परमेश्वर के वचन को हिला नहीं सकता, वो कभी नहीं हिलेगा, वो अपनी जगह पे स्थिर है, वचन खड़ा रहेगा हमेशा। तो परमेश्वर का वचन स्थिर है, वो कभी नहीं बदलेगा। और मैं कई बार बता चुका हूं, क्योंकि परमेश्वर का वचन नहीं बदलता, हमें बदलना होगा। ये ना सोचे कि परमेश्वर थोड़ा सा कंसेशन देगा, कि वह अपना वचन को थोड़ा सा बदल के लिखवाएगा या ब-, मेरे लिए बदल देगा, मुझे स्पेशल खास कंसिडरेशन मिलेगा। नहीं, परमेश्वर का वचन स्थिर है, उसको हम बदल नहीं सकते, हमें बदलना होगा वचन के अनुसार। और वो कैसे बदलेंगे हम, मैंने आपको बताया, सारे स्टेप्स मैंने आपको बताया।
एक फाइनल वर्स आपको दिखाता हूँ जिससे आपको और संतुष्टि रहेगी कि मैं इस वचन के द्वारा क्या-क्या कर सकता हूँ, क्या-क्या मुझे लाभ है। क्योंकि एंड में एक फ़ायदे की बात और बता देने से नुकसान नहीं है, है ना? क्योंकि हम आदतन हमेशा फ़ायदे की बातें सोचते हैं, अपने फ़ायदे की बातें सोचते हैं, अच्छा है। आत्मिक फ़ायदे के बारे में सोचना बहुत ही अच्छा है। तो आप भजन संहिता में है ना, तो कुछ पन्नों को पलटने के बाद नीति वचन में पहुंचेंगे, पास ही है, ज़्यादा दूर नहीं है। उसका चौथा अध्याय में चलते हैं। प्रोवर्ब्स चैप्टर फोर वर्स ट्वेंटी, बीसवें पद से हम पढ़ना शुरू करेंगे। हे मेरे पुत्र, और यहाँ पे पुत्रियों से भी बात हो रही है। पवित्र शास्त्र सब अगर सिर्फ पुत्र शब्द इस्तेमाल करता है तो इसका मतलब उसमें पुत्रियां भी है, अगर सिर्फ भाई शब्द इस्तेमाल करता है तो उसमें बहन भी है। तो ध्यान ध्यान दीजिए, हे मेरे पुत्र और पुत्रियों, पढ़ते समय मैं ये लगा के पढ़ रहा हूँ ताकि स्त्रियां ना सोचे कि हमारे लिए नहीं है, नहीं हम सबके लिए है, ठीक है। और पत्नियां अपने पति की तरफ ना इशारा करे, देखो आपसे बात हो रही है, ऐसा ना करे। इसलिए मैं बता रहा हूँ कि पुत्रों और पुत्रियों से परमेश्वर कहता है कि मेरे वचन ध्यान धर के सुन, और आप मुझसे नाराज मत होना, मैं बार बार नहीं कह रहा हूँ, ये पवित्र शास्त्र कह रहा है कि ध्यान देने की बात, मैं नहीं कह रहा हूँ। और पत्नियां अपने पति की तरफ ना इशारा करे, देखो आपसे बात हो रही है, ऐसा ना करे। इसलिए मैं बता रहा हूँ कि पुत्रों और पुत्रियों से परमेश्वर कहता है कि मेरे वचन ध्यान धर के सुन, और आप मुझसे नाराज मत होना, मैं बार बार नहीं कह रहा हूँ, ये पवित्र शास्त्र कह रहा है कि ध्यान देने की बात, मैं नहीं कह रहा हूँ। मेरा वचन, परमेश्वर का वचन ध्यान धर के सुन और अपना कान मेरी बातों पर लगा। कान परमेश्वर की बातों पे लगाने का मतलब है कि उसको ध्यान से सुनना और उस पर विचार करना। इक्कीस, इन वचनों को, इनको अपनी आंखों से ओट ना होने दे, वरन अपने मन में धारण कर। इसको मन में बिठा के रख, पहले ध्यान से सुन, मनन कर, मन में बिठा के रख, बसा के रख, क्योंकि जिनको वे प्राप्त होती है, जिनको परमेश्वर की शिक्षा मिलती है, जिन तक परमेश्वर के वचन पहुंच जाते हैं, वे वचन उनके जीवित रहने का और उनके सारे शरीर के चंगे रहने का कारण होती है। अगर आप जीवित रहना चाहते हैं, जो कि हम सब चाहते हैं, अगर आप स्वस्थ रहना चाहते हैं, जो कि हम सब चाहते हैं, तो परमेश्वर क्या कहता है? मेरे वचन को ध्यान से सुन, उस पर मनन कर, उस पर विचार कर, उसको मन में बसने दो, ताकि हम जीवित रहेंगे और स्वस्थ रहेंगे, भले और चंगे रहेंगे। तो इसलिए हमें क्या करना होगा? परमेश्वर के वचन को हम पढ़ेंगे। मैं क्लोज कर रहा हूँ। परमेश्वर के वचन को सुनेंगे या पढ़ेंगे, शिक्षाओं को सुनेंगे, पढ़ेंगे, उस पर विचार करेंगे। उसको जब हम विचार करेंगे, वो हमारे आत्मा में ऐसे जाके बैठेगा जैसे हमने इसको खा लिया हो, और हमारा आत्मा उसको धीरे धीरे खींच लेगा, एक एक बात को अब्जॉर्ब करेगा और हमारा जीवन बदलता जाएगा।
हम स्वस्थ रहेंगे, हम जीवित रहेंगे, हम प्रभावशाली होंगे, हमें कामयाबी मिलेगी। We will be successful and we will prosper. आमीन। तो ये है परमेश्वर का वचन, ये है परमेश्वर का कॉन्स्टिट्यूशन। हम कॉन्स्टिट्यूशन से अनजान नहीं रहेंगे, हम परमेश्वर के वचन से अनजान नहीं रहेंगे। हम पढ़ेंगे और फिर जो प्रोसेस मैंने आपको बताया, जो स्टेप्स मैंने आपको बताया, उस वो सब हम करेंगे और हम कामयाब रहेंगे, सक्सेसफुल रहेंगे, प्रभावशाली होंगे, जीवित रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे। तो ये है परमेश्वर का वचन का अध्ययन करने का तरीका। तो इसके साथ मैं आज का अध्ययन को समाप्त कर रहा हूँ और आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, जो तरीका मैंने आपको बताया उसको करके देखिए, आप स्वस्थ रहेंगे और कामयाब रहेंगे। We will be successful and we will prosper. आमीन। तो ये है परमेश्वर का वचन, ये है परमेश्वर का कॉन्स्टिट्यूशन। हम कॉन्स्टिट्यूशन से अनजान नहीं रहेंगे, हम परमेश्वर के वचन से अनजान नहीं रहेंगे। हम पढ़ेंगे और फिर जो प्रोसेस मैंने आपको बताया, जो स्टेप्स मैंने आपको बताया, उस वो सब हम करेंगे और हम कामयाब रहेंगे, सक्सेसफुल रहेंगे, प्रभावशाली होंगे, जीवित रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे। तो ये है परमेश्वर का वचन का अध्ययन करने का तरीका। तो इसके साथ मैं आज का अध्ययन को समाप्त कर रहा हूँ और आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, जो तरीका मैंने आपको बताया उसको करके देखिए, आप स्वस्थ रहेंगे और कामयाब रहेंगे।